हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं factor affecting the rate of chemical reaction पे कि, कि रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन पे कौन कौन से फैक्टर डिपेंड करते हैं। फर्स्ट फैक्टर है nature of reactant. Nature of reactant में ये पता ये पता चलता है हमें कि रिएक्टेंट में कैसा कैसा नेचर है, कैसे बॉन्ड बने हैं इसके बारे में। फर्स्ट बात करते हैं आयनिक रिएक्टेंट के। आयनिक रिएक्टेंट कैसे होते हैं, जैसे NaCl है, AgNO3 है। NaCl और AgNO3 क्या देते हैं, AgCl का वाइट प्रेसिपिटेट और NaNO3। ये जो रिएक्शन है, ये रिएक्शन बहुत ही फास्ट है, माइक्रो सेकंड में हो जाती है। NaCl में हम देखते हैं Na plus Cl minus Cl negative, इन ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होती है इनमें, जिससे ये बंधे होते हैं। इनमें कोई बॉन्ड, एक्चुअल में कोई बॉन्ड नहीं होता, ये बंधे होते हैं, ठीक है। और ये जल्दी टूट जाते हैं, और अगर बॉन्ड जल्दी ब्रेक होते हैं तो और जल्दी बनते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा, बहुत हाई होगा। और दूसरी बात कोवेलेंट करेक्टर, अगर अगर रिएक्टेंट का कोवेलेंट करेक्टर है, जैसे हम रिएक्शन के एग्जांपल से देखते हैं, N two plus three H two gives ammonia two N H three. N two में कौन सा बॉन्ड बने, एन टू में कौन सा है, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। एन और एन में ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड बना है, इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग की है। और एच में, एच और एच में सिंग, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बना है। और अमोनिया ने भी सिंगल, अमोनिया भी कोवेलेंट बॉन्ड से ही बनता है। देखिए हम इनकी शेयर, इनकी तो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हुई हुई है, म्यूचुअल शेयरिंग है, और कैसे देखेंगे कि ये बहुत ही, इनको कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए, और ये बॉन्ड फिर बनेंगे। ये जल्दी, ये देरी, इनमें टाइम लगेगा बॉन्ड को टूटने के लिए, और ये जल्दी और बनने के, बॉन्ड बनने के लिए, फॉर्म होने के लिए भी टाइम चाहिए, और टाइम रिक्वायर, टाइम की रिक्वायरमेंट है इसमें, तो ये देरी से होती है। ये आयनिक रिएक्टेंट जो है वो फास्टेस्ट होते हैं और कोवेलेंट स्लो करते हैं। फिर बात करते हैं होमोजीनियस रिएक्टेंट और हेट्रोजीनियस रिएक्टेंट के बारे में। होमोजीनियस रिएक्टेंट वो होते हैं जैसे गैसियस फेस में दोनों रिएक्टेंट या तीनों रिएक्टेंट और लिक्विड फेस में हो या फिर सॉलिड में, एक उनका फेस सेम हो। अब जैसे होमोजीनियस रिएक्टेंट में हम देखते हैं गैस और गैस में, गैस और गैस में सबसे ज़्यादा गैस और गैस, फिर उसके बाद लिक्विड के लिक्विड में, फिर उसके बाद फिर उसके बाद आते हैं कि सॉलिड में, सॉलिड में, ठीक है। गैस और गैस में इसलिए रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा होता है क्योंकि गैस के मॉलिक्यूल हैं वो बहुत ही दूर दूर होते हैं, उन इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऐसे होती है कि बहुत दूर दूर है, और ये दूर दूर होने की वजह से ये कोलिजन भी अच्छे से करते हैं। लिक्विड में थोड़े नज़दीक आ जाते हैं और सॉलिड में तो बिल्कुल ही नज़दीक होते हैं, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। और ये ज़्यादा कोलिजन करते हैं, ये कम कोलिजन करते हैं और ये बिल्कुल ही कम करते हैं। और बॉन्ड इसमें गैशियस में बॉन्ड बहुत ब्रेक जल्दी हो जाता है लिक्विड में। ये इसमें कोलिजन थ्योरी का है।
कोलेजन थ्योरी डिपेंड करती है। और थर्ड फैक्टर हम करते हैं कंसनट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट में। कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट कैसे डिपेंड करता है कि ये हमें किससे पता चलता है, ये कोलेजन थ्योरी से पता चलता है। The effect of concentration is explained on on the basis of collision theory of reaction reaction rates. The rate of reaction depend upon the number of collision between the molecules. Higher the concentration, greater is the rate of chemical reaction. जैसे हम ये देखते हैं कि अगर मॉलिक्यूल्स में कोलेजन ज़्यादा होती है, कोलेजन थ्योरी क्या है कि जितनी जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल्स कोलाइड करेंगे उतना ज़्यादा रेट ऑफ रिएक्शन होगा। अगर मॉलिक्यूल कम है तो वो कम कोलेजन करेंगे, अगर मॉलिक्यूल ज़्यादा है तो वो ज़्यादा कोलेजन करेंगे। ठीक है, जैसे हम इसमें देखते हैं एग्जांपल है रस्टिंग ऑफ आयरन की। रेनी सीज़न में रेनी सीज़न में रस्टिंग ऑफ आयरन होता है, वो ज़्यादा, उसकी तादाद ज़्यादा होती है, रस्टिंग ऑफ आयरन ज़्यादा होता है। और जहाँ जब पानी मिले, ऑक्सीजन मिले लोहे को, आयरन को, तो वो रस्ट करता है, उसमें ये होता है। फिर थर्ड फैक्टर है टेम्परेचर। सिस्टम का टेम्परेचर कैसा है, अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं तो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन भी इंक्रीज़ होता है। अगर हम टेम्परेचर को 10 डिग्री राइज करते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन डबल और ट्रिपल थ्री टाइम्स हो जाता है। फिर बात करते हैं थ्रेशोल्ड एनर्जी की। थ्रेशोल्ड एनर्जी ये वो एनर्जी होती है जो कम से मिनिमम एनर्जी देनी, minimum energy which the colliding molecule must possess in order that the collision between them may be an effective collision. कि थ्रेशोल्ड थ्रेशोल्ड एनर्जी कम से कम देनी पड़े जब मॉलिक्यूल्स क्या, अगर टेम्परेचर दिया, हीट फील हुई मॉलिक्यूल्स को, तो वो ज़्यादा कोलाइड करेंगे, वो दूर दूर जाकर ज़्यादा कोलाइड करेंगे, पास आते हैं दूर जाते हैं, कोलिजन ज़्यादा करेंगे तो बॉन्ड जल्दी ब्रेक होते हैं टेम्परेचर इंक्रीज़ करने से, तो और प्रोडक्ट हमें जल्दी मिल जाता है। ठीक है, ये फैक्टर डिपेंड करता है। फोर्थ फैक्टर है कैटालिस्ट। कैटालिस्ट क्या है, ये ऐसा सब्सटेंस है वो जो रेट ऑफ रिएक्शन या केमिकल रिएक्शन की स्पीड को लो या फास्ट कर देता है। ठीक है, वो लो या फास्ट कैसे करता है कि वो टेम्परे जैसे ये फैक्टर डिपेंड करते हैं वैसे कैटालिस्ट है। ये रिएक्शन के लास्ट में हमें एज इट इज़ मिल जाता है। जैसे हमने पहले इसे रिएक्शन के लिए यूज़ किया कि रिएक्शन जल्दी हो तो ला, लास्ट में ये हमें प्रेसिपिटेट या और किसी रूप में मिल जाता है, उसे कैटालिस्ट कहते हैं, जो रेट ऑफ रिएक्शन की स्पीड को बता बढ़ा दे। और अब हमने हमने फोर फैक्टर डिस्कस किए हैं, nature of reactant, home concentration of the reactant, temperature of the system, catalyst. Thank you.